हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, इस क्लास में भी आप 67वीं bpsc और Cdpo के लिए Practice Set देख रहे हो। आज के इस क्लास में भी top-30 क्वेश्चन को लिया गया है, उसके बारे में एक्स्ट्रा फैक्ट बताया गया है, उसे भी ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आज का क्लास है, देखिए ध्यान से। सबसे पहला सवाल है, बताना है कि निम्नलिखित में से किस देश ने दुनिया के पहले ऊर्जा द्वीप का निर्माण करने की घोषणा की है। देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, डेनमार्क ने। समझेंगे, डेनमार्क सरकार ने उत्तरी सागर में, अगर पूछ ले कहाँ पर, तो यह भी ध्यान रखना है, उत्तरी सागर में दुनिया का सबसे पहला ऊर्जा द्वीप बनाने के लिए एक परियोजना को मंजूरी दे दिया है, जो यूरोपीय देशों, यूरोपीय जो देश है वहाँ पर लगभग 30 लाख घर को बिजली का जो ज़रूरत है वो पूरा करने के लिए काफ़ी रहेगा। कितना? लगभग 30 लाख घरों को, तो इसीलिए ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस भारतीय मूल के व्यक्ति को नासा द्वारा कार्यकारी प्रमुख बनाया गया? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, भव्या लाल उनका नाम है। देखिए भारतीय अमेरिकी, भारतीय अमेरिकी भव्या लाल को नासा के द्वारा अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी के कार्यवाहक चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में नियुक्त किया गया है। ध्यान रखिएगा, चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में उनको, स्टाफ के रूप में उनको नियुक्त किया गया है। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बताना है कि निम्नलिखित में से किस दिन भारत में विभाजन विभीषिका दिवस मनाने की घोषणा की गई? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा सही जवाब, 14 अगस्त को। देखिए भारत में 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाने की घोषणा पीएम नरेंद्र मोदी ने की। उन्होंने कहा कि देश का जो विभाजन हुआ था उस दर्द को कभी भी भुलाया नहीं जा सकता है। आपको पता ही होगा कि नफरत और हिंसा के कारण लाखों लोग को मतलब परेशानी उठाना पड़ा था, तो इसीलिए 14 अगस्त को अब विभाजन विभीषिका दिवस के रूप में मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा हाल ही में शून्य अभियान की शुरुआत की गई? देखिए रॉकी माउंट इंस्टीट्यूट और नीति आयोग, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी, इन दोनों के द्वारा, ठीक है, इन दोनों के द्वारा इंडिया मतलब के द्वारा ये शून्य अभियान की शुरुआत की गई है। यह जो है उपभोक्ता और उद्योग का, उद्योग को एक साथ मिलकर ये शून्य प्रदूषण वगैरह जो मतलब कहते हैं कि जिसे आप कह सकते हैं कि आ, वाहन में, वाहन से पॉल्यूशन ना हो पाए, इसके, इसको, इस पहल को बढ़ावा देने के लिए शून्य प्रदूषण नाम से यानी कि नीति आयोग और रॉकी माउंटेन इंस्टीट्यूट इंडिया द्वारा शून्य अभियान शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे ई होगा सही जवाब, एक से अधिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला वर्टिकल फॉरेस्ट टावर जो कि, जिसका कि नाम है माना फॉरेस्ट, वो कहाँ बनाया जा रहा है?
ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब। देखिए, भारत का पहला वर्टिकल टावर फॉरेस्ट यानी कि मानव फॉरेस्ट जो है ये बेंगलुरु यानी कि कहाँ पर, तो कर्नाटक में, कर्नाटक में बनाया जा रहा है, ठीक है। यह जो है चौदह मंजिला एक ये टावर प्रोजेक्ट है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व बैंक शिक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, बताना है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा सही जवाब, रंजीत सिंह डिसाले को। देखिए, रंजीत सिंह डिसाले के बारे में समझिएगा, काफ़ी फेमस व्यक्ति रह चुके हैं। डिसाले को विश्व बैंक का शिक्षा सलाहकार तो नियुक्त किया गया है। जून 2021 से, जून 2021 से लेकर 24 तक यानी कि 2024 जून 2024 तक के लिए इसे नियुक्त किया गया है। डिसाले को वर्ष 2000 ईस्वी में, वर्ष 2000 ईस्वी में एक सम्मान मिला था जिसका कि नाम है ग्लोबल टीचर सम्मान, ठीक है। टीचर सम्मान से सम्मानित होने वाले ये पहले भारतीय हैं। वर्ष 2000 ईस्वी में, माफ़ कीजिएगा 2020 ईस्वी में, 2000 नहीं 2020 ईस्वी में ग्लोबल टीचर सम्मान से सम्मानित किए जाने वाले ये भारत के प्रथम व्यक्ति हैं, इसीलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये रखते हैं रंजीत सिंह डिसाले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि ईगल अधिनियम किस देश से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यूएसए, ठीक है, अमेरिका का। अमेरिका ने 2021 का जो ये कानूनी रोजगार अधिनियम था उसके लिए ग्रीन कार्ड मतलब वो लाने लाया है, ठीक है, शुरुआत किया है उसका, जो कि अमेरिकी मतलब लोगों के लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो उसे आप कह सकते हैं कि क्या नाम दिया गया है, ईगल अधिनियम, इसी से रिलेटेड है। कहाँ से, यूएसए से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहकारिता विभाग द्वारा बिहार के किस जिले में ऑनलाइन सब्जी बेचने की योजना शुरू की गई है? तो अप्रैल 2021 में, ऑप्शन नंबर ए, पटना में इस योजना की शुरुआत की गई है। इसके तहत जो है बिहार के अन्य जिलों में भी इस योजना को चलाया भी, अभी आगे चलाया जाएगा, बट अभी पटना में ये शुरुआत हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में वर्ष 2021 में कितने पौधे लगाए जाने का लक्ष्य रखा गया? पाँच करोड़, ऑप्शन नंबर सी। अब कितना लगा है ये आपको बहुत जल्द पता चल जाएगा, क्योंकि 2022 आ चुका है, 2021 में कितना लगा है ये बहुत जल्द आ जाएगा, बट पाँच करोड़ का लक्ष्य रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गांधीवादी विचारक और जमुना लाल बजाज पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति का निधन 2021 में हो गया?
देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है द्वारिका भाई सुंदरानी काफ़ी फेमस व्यक्ति रह चुके हैं, समझिएगा इनके बारे में। ये प्रसिद्ध गांधी विचारक और जमुनालाल पुरस्कार तो से तो सम्मानित थे ही। इनका निधन बोध गया में हो गया था, ठीक है। बोध गया का जो वो समन्वयन आश्रम है वहीं पर हुआ। ये जो है 1942 का जो भारत छोड़ो आंदोलन आंदोलन हुआ था उसमें काफ़ी ज़्यादा मतलब रोल निभाए थे, रोल प्ले किए थे वहाँ पे, ठीक है। अब अगर पूछ ले कि इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, तो इनका जन्म जो है वो पाकिस्तान के पाकिस्तान के जो सिंध प्रांत है, आपने ज़रूर लूसेंट में पढ़ा होगा, पाकिस्तान के सिंध प्रांत का जो लरकाना जिला है वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। ये बात आप ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछ सकता है जन्म के भी बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक यौगिक बनाने वाला अक्रिय गैस कौन सा है? देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, जेनॉन जो है ये हो जाएगा। और एक बात समझिएगा आप, यहाँ पे क्रिप्टन है, क्रिप्टन हो गया, जेनॉन हो गया आपका, और एक आप जान लीजिए रेडॉन, रेडॉन, इन तीनों के बारे में जान लीजिए कि ये जो है स्थिर यौगिक बनाने के लिए जाने जाता है। कौन सा जाना जाता है, कौन सा? जेनॉन, क्रिप्टन और रेडॉन। किस तरह का यौगिक? तो स्थिर यौगिक बनाने के लिए ये काम में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पतियों को पराबैंगनी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाने वाला वर्णक का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लाइकोपीन नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि केंचुए में कितने जोड़ी हृदय होते हैं? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पांच जोड़ी होता है। ध्यान रखिएगा, आपको पता होना चाहिए केचुआ जो है वो अपनी त्वचा के माध्यम से ऑक्सीजन लेता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य संरक्षण के रूप में किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, बेंजोइक सोडियम लवण का, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु नहीं है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 15 जो है ये आपके लिए है, इसका जवाब आपको अगर पता हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि भारत के किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में बताना है कि नेलांग घाटी अवस्थित है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, उत्तराखंड में। समझेंगे, नेलांग घाटी जो है उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान जो है पार्क वहीं पर अवस्थित है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि इनमें से कौन सी परियोजना बिहार राज्य में अवस्थित है।
तो देखिए सबसे पहले समझ लीजिए अब कोयलकारो परियोजना जो है कहाँ पर है, तो ये झारखंड के आ, ये जो आ, दक्षिण कोयल और कारो नदी है, इन दोनों के, इन दोनों का ये परियोजना है, ठीक है, जो कि रांची के समीप है। तो कोयल कारो परियोजना कहाँ, झारखंड का हो जाएगा। फिर आपका है रिहंद परियोजना, तो रिहंद परियोजना जो है ये यूपी में यानी कि उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का जो ये रिहंद नदी है वहीं पर है। किस नदी पर है, तो रिहंद नदी पर है, ठीक है। फिर है आपका मंगल डैम परियोजना, तो मंगल डैम परियोजना जो है ये बिहार प्लस झारखंड इन दोनों की संयुक्त परियोजना है। फिर है आपका सबरी जल विद्युत परियोजना, तो सबरी जो है ये बिहार का है, जो कि बिहार के रोहतास जिले में है, ठीक है। कहाँ का, बिहार का कौन सा जिला, तो रोहतास में है। तो यहाँ पे आपसे पूछा था क्या बिहार राज्य में अवस्थित कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर आपका ई हो जाएगा, ठीक है, सही जवाब ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी नदियाँ भ्रंश, भ्रंश घाटी का निर्माण नहीं करती है? तो देखिए ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा सोन। समझेंगे, सोन नदी जो है भ्रंश घाटी का निर्माण नहीं, नहीं करता है, ठीक है। उसके बाद अब जैसे देखिए ताप्ती है और नर्मदा है, ये कहाँ का, तो मध्य प्रदेश का जो, और ये आपका फिर है दामोदर जो है ये आपका झारखंड का हो जाएगा। ये जो है ये भ्रंश घाटी का निर्माण करती है, ये ध्यान रखिएगा, ये भ्रंश घाटी का निर्माण करती है। नहीं करने वाली कौन सी है, तो सोन हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवपाषाण स्थल चिरांद जो कि बिहार है, बिहार में है, बिहार से निम्नलिखित में से किस फसल के जो किस फसल का जो साक्ष्य है वो नहीं मिला है, मतलब प्रूफ नहीं मिला है, आपको बताना है। काफ़ी बार इस सवाल को अलग-अलग तरीके से बताया गया है, फिर एक बार समझिए। बिहार का नवपाषाणिक स्थल चिरांद जो कि सारण में है, यहाँ से चावल, गेहूँ, चना, जौ और आप ले लीजिए ये मसूर, इन सारे के होने के साक्ष्य यहाँ से मिले हैं, ठीक है। यहाँ के सभ्यता का जो विकास है उसका तीन स्तर तक, तीन स्तर का मिला था। ध्यान देंगे कि यहाँ पत्थर का औजार बस नहीं मिला, इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा संख्या में सींग और हड्डी से निर्मित औजार यहाँ पर मिले हैं। और मिट्टी का जो ये खिलौना था, यहाँ पर जो खुदाई जब हुआ तो मिट्टी का खिलौना भी मिल चुका है। कहाँ से, चिरांद बिहार से आपके, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से बताना है कि विद्यापति की रचना नहीं है, कौन सी है जो नहीं है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी देख लीजिए, ऋतुवंश जो है ये, ये भोजपुरी जो भाषा के कवि थे जिसका नाम है केदारनाथ, केदारनाथ मिश्र नाम था, ठीक है। केदारनाथ मिश्र ने ऋतुवंश की रचना की थी, ठीक है, ये तो आप समझ गए। उसके बाद समझिएगा कि ये विद्यापति जो है ये मिथिला राजवंश के दरबारी कवि थे, ठीक है, महाकवि के रूप में जाने जाते हैं, महाकवि विद्यापति, ठीक है। उन्हें मैथिल कोकिल भी कहा जाता है।
मैथिल कोकिल आपसे पूछ सकता है, मैथिल कोकिल भी उन्हें कहा जाता है, ठीक है। विद्यापति की अगर अन्य कुछ रचना के बारे में आप जानना चाहें तो देखिए, जैसे पुराण संग्रह समझिएगा, सबसे पहले एक समझ लीजिए पुराण संग्रह, ठीक है। अगर दूसरा आप ले लीजिए ये गंगा है, ठीक है। तीसरा जो इम्पोर्टेंट है वो जान लीजिए, ये गंगा काव्यावली करके है, काव्यावली है, ठीक है। उसके बाद आप ले लीजिए ये दान है, दान वाक्यावली करके है, ठीक है। और है आपका ये विभास सागर, और भी एक दो है, अभी ध्यान वो नहीं आ रहा है तो आप इतना जान लीजिए, विभास सागर, ठीक है। तो ये तीन चार आप जान पाए, ये विद्यापति की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाद बाकी जो आप देख रहे हैं ये सारे विद्यापति की है, जैसे में ये कीर्ति कला, गौरक्षा विजय, पदावली, ये सारे। नेक्स्ट देखते हैं कि बिहार में सर्वप्रथम किस हिंदी समाचार पत्र का प्रकाशन हुआ? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिहार बंधु। देखिए बिहार की पट, जो, जो राजधानी है अभी पटना, पटना में सर्वप्रथम अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में, अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में हिंदी समाचार पत्र कौन सा, बिहार बंधु का प्रकाशन किया गया था, ठीक है। बिहार बंधु बंधु समाचार पत्र जो है ये पहले कोलकाता से प्रकाशित होता था। कब? इसके बस दो साल पहले, यानी अठारह सौ बहत्तर में ये कलकत्ता से प्रकाशित होता था। अगर पूछे कि बिहार में अंग्रेजी समाचार पत्र कौन सा था, तो देखिए अंग्रेजी समाचार पत्र दी ये बिहार हेराल्ड करके है, नाम था बिहार हेराल्ड, ये जो है इसका प्रकाशन हुआ था, ठीक है। अगर पूछ ले कि ये कब हुआ था तो अठारह सौ पचहत्तर आपको ध्यान रखना है, अठारह सौ पचहत्तर से द, दी, दी बिहार हेराल्ड, हेराल्ड प्रकाशन का शुरुआत हुआ था और ये गुरु प्रसाद सेन के द्वारा शुरू किया गया था। अगर यह पूछ ले किसके द्वारा, तो गुरु प्रकाश सेन के द्वारा यह शुरू किया गया था, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बताना है कि रामपुरवा जो कि बिहार में है से प्राप्त अशोक स्तंभ का जो हिस्सा है वो वर्तमान में कहाँ रखा गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, राष्ट्रपति भवन में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्तूप का निर्माण बिना चबूतरे के किया गया है? देखिए ये ऑप्शन नंबर सी जो हो जाएगा, सारनाथ का जो ये धामे का स्तूप है इसका निर्माण जो है वो ईंटों से करवाया गया था। पूछ ले किससे, तो ईंटों से करवाया गया था, करवाया गया है, ठीक है। इसका जो आधार है, आधार वो यानी कि अब जो ज़मीन वाला पार्ट बोलते हैं, बेस, बेसमेंट जिसको बोला जाता है, वो अन्य स्तूप की तरह वर्गाकार नहीं होकर, वर्गाकार ना होकर वो कैसा है, तो ये गोलाकार है, ठीक है। ध्यान रखेंगे कैसा है, गोलाकार है। अगर इसकी कुल मतलब पूछ लेता है ऊंचाई कितना है, तो 128 फुट आपको ध्यान रखना है 128 फुट है। ये अन्य जैसे स्तूप में जो चबूतरा होता है, इसमें चबूतरा वगैरह कुछ नहीं है, यह ज़मीन से ही कहिए मतलब बना हुआ है। यहाँ पर एक बात और एक मान्यता है कि माना जाता है कि गौतम बुद्ध ने जो पहला अपना मतलब प्रथम जो ये प्रवचन दिए थे, कहा जाता है कि इस स्तूप का मतलब वहीं पर शायद दिए थे, ठीक है। इस स्तूप का निर्माण काल अगर पूछ ले कब हुआ था, तो ये गुप्त काल में हुआ था। ये भी आपको ध्यान रखना है कब, तो गुप्त काल में इसका निर्माण काल माना जाता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बताना है कि नाटक अंधेर नगरी चौपट राजा किस इतिहासकार की रचना है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुजन समा, समाज की स्थापना किस सुधारवादी ने की थी? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, सावित्री बाई फूले। इनके बारे में ध्यान से समझिएगा। देखिए, फेमस समाज सुधारक ज्योतिबा फूले का नाम आपने जरूर सुना है, उनकी पत्नी का ही नाम है कौन सा, सावित्री बाई फूले। इन्होंने महिला समानता के प्रश्न को उठाया था और बहुजन समाज की स्थापना इन्होंने किया था। इन मतलब इन दोनों हस्बैंड वाइफ ने मिलकर महिलाओं के अधिकार के लिए काफ़ी ज़्यादा ये लोग एक्टिव रहे थे, काफ़ी सारा बात जो पॉइंट था वो उठाए थे। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट समझिएगा, सावित्री बाई फूले ने 1848 ईस्वी में, कब? 1848 ईस्वी में लड़कियों के लिए सबसे पहला जो स्कूल है इन्होंने ही खोला था, ठीक है। सबसे पहला स्कूल उन्होंने इन्होंने ही खोला था, कहाँ पर? तो पुणे में खोला था, ध्यान रखिएगा। आपको पता है सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो इन्हों इन दोनों ने ही मिलकर किए थे, ठीक है, सत्यशोधक समाज की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1935 के भारत शासन अधिनियम के बारे में किस नेता ने इसे दासता का आज्ञा पत्र कहा था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मजदूर और किसान कांग्रेस के हाथ पांव हैं, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के किस आंदोलन के दौरान मुंबई में यह नारा दिया गया था? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा सही जवाब, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि रविंद्रनाथ टैगोर ने शांति निकेतन की जो स्थापना की वो किस वर्ष की? तो देखिए, कलकत्ता से 100 किलोमीटर दूर, ठीक है, कलकत्ता से 100 किलोमीटर दूर एक गांव में, गांव का जो एरिया था वहां पे शांति निकेतन स्कूल खोला गया था, ठीक है। कब? तो 1901 में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बताना है कि सत्रहवीं सदी में बंगाल में फैक्टर कहा जाता था किसको? देखिए ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, अंग्रेज व्यापारियों को फैक्टर कहा जाता था। समझेंगे, बंगाल में जो पहली इंग्लिश फैक्ट्री है वो सोलह सौ इक्यावन में, सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में, अगर पूछे कहाँ पर, तो हुगली नदी, हुगली नदी के किनारे में शुरू किया गया था। कंपनी जो है यहीं से अपना व्यापारिक कामकाज मतलब देखता था, चलाता था। इन व्यापारियों को उस ज़माने में ही फैक्टर कहा जाने लगा था, ठीक है, समझ लीजिएगा, फैक्टर कहा जाने लगा था किसे, अंग्रेज व्यापारियों को। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आज का लास्ट क्वेश्चन है कि 1801 में अवध के नवाब को अपना आधा इलाका कंपनी को सौंपने के लिए मजबूर किया गया, क्यों किया गया आपको बताना है। देखिए समझ लीजिए यहाँ पर ये नवाब ने ब्रिटिश फरमान नहीं माना था इसके लिए, या फिर नवाब ने लखनऊ में शाही सेना रखने से इनकार किया था इस वजह से, या फिर नवाब जो है वो सहायक सेना के लिए पैसा नहीं मतलब अदा कर सके थे इसलिए, या फिर नवाब को अंग्रेजी अंग्रेज़ों की सेना ने पराजित कर दिया था इसलिए। कौन सा रीज़न सही है? अगर आपको और टाइम चाहिए तो आप वीडियो रोक लीजिए, देखिए इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नवाब जो है सहायक सेना के लिए पैसा अदा नहीं कर सके थे। समझेंगे, लॉर्ड वेलेजली, लॉर्ड वेलेजली के काल में 1801 ईस्वी में अवध के नवाब को अपना आधा इलाका कंपनी को सौंपने के लिए मजबूर किया गया था। क्यों? क्योंकि देखिए नवाब जो है वो सहायक सेना के लिए पैसा देने में मतलब पैसा नहीं दे पाए थे। इसी आधार पर हैदराबाद का जो कुछ एरिया था उसे भी छीन लिया गया था। सहा-, सहायक संधि जो था ना, इसके तहत रियासत को स्वतंत्र सेना रखने का अधिकार मतलब नहीं दिया गया था। ऐसा नहीं है कि आप सेना अपना रख सकते हैं, उसे कंपनी की तरफ से उन्हें मतलब, अ, सेना मिलता था, सुरक्षा मिलता था, और इसके बदले उन्हें पैसा पे करना होता था। इसे ही सहायक सेना का कहा गया था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी होगा। नवाब जो है वो सहायक सेना के लिए पैसा अदा नहीं कर सके थे, इन-, इसी, इसी वजह से उनको अपना आधा इलाका जो है वो कंपनी को सौंपना पड़ा था। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ top थर्टी क्वेश्चन आपको अच्छा लगा होगा देखकर अपने 67वीं Bpsc और Cdpo के लिए। तो अगर आप तैयारी कर रहे हो, अगर आपको क्लास अच्छा लगा होगा तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल के साथ बने रहिएगा। अभी और भी काफ़ी सारा Practice Set, सेट अपलोड किया जाएगा और काफ़ी सारा Practice Set अपलोड किया जा चुका है, आप एक बार प्लेलिस्ट में आकर जरूर चेक कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे ही बने रहिए ABC ACADEMY के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक्स।